बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to quick review. और Quick Review public administration के अंदर welcome. आज हम public Administration में आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे जी bureaucracy की, ठीक है, और देखेंगे कि जो bureaucracy है ये क्या है और इसकी जो है वो क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। इसमें हम बात करेंगे bureaucracy एक्चुअली में हम किसे कहते हैं, max waber की जो थ्योरी है bureaucracy की जिसको डिस्कस किया जाता है वो क्या है, उसके ऊपर जो क्रिटिसिज्म है वो क्या है, और कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ bureaucracy देखेंगे और functions of bureaucracy देखेंगे, ठीक है जी। अब bureaucracy नॉर्मली अगर हम देखते हैं कि bureaucracy हम कहते हैं कि किसे कहते हैं भाई bureaucracy, तो देखिए हम ये देखते हैं पाकिस्तान के अंदर जैसे कि भाई जो लोग css या pms करते हैं और css pms करके गवर्नमेंट जॉब में लगते हैं तो उन्हें हम कहते हैं कि भाई वो ब्यूरोक्रेट्स हैं, और वो उन्हें कहा जाता है पिलर्स। वो यानी कि हुकूमत के पिलर्स होते हैं या एक सिस्टम या स्टेट के पिलर्स होते हैं और वो स्टेट को रन करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, यानी पर्सनल सिस्टम भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये आप देखिए यहाँ पे इस पिक्चर में दिखाया जा रहा है भाई bureaucracy क्या है कि भाई बहुत काम करती है, बहुत बिजी है, मल्टीटास्किंग है और उनके बिना जो है वो बिल्कुल काम नहीं होता। लेकिन एक्चुअली में गो कि अब ये मुख्तलिफ थॉट्स हैं, जैसे अब पाकिस्तान के अंदर अगर हम बात करते हैं तो हमें bureaucracy का कॉन्सेप्ट कुछ और मिलता है और जो बाहर की दुनिया में हम देखते हैं तो वहाँ पर जो है वो bureaucracy का कॉन्सेप्ट कुछ और है। तो चलिए देखते हैं। अब सबसे पहले अगर हम देखते हैं कि bureaucracy का जो तसव्वुर है ये एक्चुअली में क्या है, यानी जो कॉन्सेप्ट ऑफ bureaucracy है ये कॉन्सेप्ट क्या है, तो उसमें हम ये कहते हैं जी जो मॉडर्न डे bureaucracy है, ये मॉडर्न डे bureaucracy एक्चुअली में जर्मन जो सोशियोलॉजिस्ट हैं या जो थे max waber साहब, जो बहुत ही बड़ा नाम है और ख़ास करके public Administration के अंदर सोशियोलॉजी के अंदर इन्हीं को हम डिस्कस करते हैं, तो इनसे ये इवॉल्व हुआ और इन्होंने जो है ये मॉडर्न डे जो bureaucracy थी इसका कॉन्सेप्ट दिया max waber ने। गो कि इससे पहले ये एटीन सेंचुरी के अंदर इवॉल्व हो चुका, इन्होंने नाइनटीन सेंचुरी के अंदर इसके ऊपर काम किया max waber ने, लेकिन उससे पहले एटीन सेंचुरी में ये bureaucracy का कॉन्सेप्ट जो है ये इवॉल्व होना स्टार्ट हो चुका था, ठीक है। लेकिन इसको प्रमोट जो है वो करने वाला कौन है, वो max waber साहब हैं। उन्होंने इसको किस टाइम पे स्टडी किया जी, उन्होंने नाइनटीन सेंचुरी के अंदर आके उन्होंने स्टडी किया पावर को और अथॉरिटी को, कि भाई ताकत क्या है और अथॉरिटी जो है, इख्तियार क्या है उस ताकत के अगेंस्ट में। तो इन्होंने ये देखा कि भाई तीन तरह की जो अर्ली सोसाइटीज हैं वो हमें देखने को मिलती हैं, यानी तीन मुख्तलिफ तरह की जो हमें पहले रूल किंगशिप है वो देखने को मिलती है, जिसमें सबसे पहली किंगशिप क्या है जी, ये पावर अथॉरिटी को स्टडी कर रहे हैं उसमें इन्होंने देखा। तो सबसे पहले क्या देखा, ट्रेडिशनल अथॉरिटी के रिवायती अथॉरिटी है। रिवायती अथॉरिटी में क्या है जी, जो रूलर है उसके पास नेचुरल राइट है रूल करने का। ये वही है जो हमने यहाँ पे हिंदुस्तान की अगर हम बात करते हैं तो हमने देखा कि यहाँ पे मुगल एम्पायर थी, या उससे पहले जो है वो खानदान गुलामा हमने देखा, ममलूक डायनेस्टी देखी या मुख्तलिफ किस्म की डायनेस्टीज देखी। तो ये जो मुगल वगैरह थे तो ये क्या थे, इनके पास राइट टू रूल था। अब राइट टू रूल का मतलब, अब इसका मतलब ये नहीं है कि ये पैदा हुए हैं रूल करने के लिए, ऐसा तो हरगिज नहीं है, लेकिन मतलब ये है कि ये अब एक बादशाह था तो उसका आगे बेटा, तो अब जाहिर बात है जब बादशाह का बेटा है तो वो बादशाह ही बनेगा, फिर उसका बेटा है तो बादशाह ही बनेगा। तो हमें history के अंदर ऐसा ही देखने को मिला, चाहे वो यूरोप हो, या चाहे वो दूसरा ममालिक हो, वहां पे हमने क्या देखा कि भाई बादशाह का बेटा आगे बादशाह, फिर बादशाह, फिर वो एक उसके साथ एक एक बादशाह की एक लेजेसी थी, वो उसको जो है ना उसको लेके चलता कि भाई अब वो उसी का इख्तियार है, उसी फैमिली में रहेगा और लोग भी उसको रिस्पेक्ट करते। तो ये ट्रेडिशनल अथॉरिटी है, यानी रिवायती अथॉरिटी जिसको लोग इज्जत या रिस्पेक्ट, जैसे इसकी सबसे जो प्राइम एग्जाम्पल आज हम देखते हैं वो यू के में है। उसकी यू के में कैसे एग्जांपल है कि आज भी वहां पे जो है किसी न किसी तरह किसी न किसी तरह ट्रेडिशनल अथॉरिटी मौजूद है, क्वीन की शक्ल में या किंग की शक्ल में, गो कि अब उनका रोल नहीं लेकिन मौजूद है और वो उसकी रिस्पेक्ट करते हैं। तो पहले तो यही टाइम था। दूसरी तरह की उस बंदे ने स्टडी किया जी max waber साहब ने, देखा दूसरी जो अथॉरिटी या पावर जिसके पास होती है वो होती है करिज्मेटिक अथॉरिटी। ये जो करिज्मेटिक अथॉरिटी है ये लिंक करती है रूलर के साथ, और ये जो रूलर है ये क्या हो सकता है, ये तो मजहबी हो सकता है या फिर इसके अंदर कोई जो है वो बहादुरी वाला कोई एलिमेंट या हीरोइज्म का कोई एलिमेंट हो सकता है, जिसको हम हीरोपंती कहते हैं यहाँ पे, कि भाई जो लीडर है, लीडरशिप की जिसके अंदर क्वालिटीज हैं वही रूल करता है। जैसे कि आपने देखा पहले वक्तों में जो जो हेड आर्मी के हेड हुआ करते थे उनके अंदर जाहिर बात है हीरो की क्वालिटीज थी, तो वो क्या करते, वो रूल करते, वो फिर जो है ना अपनी पूरी सल्तनत बना लिया करते थे। या इसी तरह से उससे पहले अगर हम देखते हैं तो मजहब के ऊपर जो है वो डायनेस्टीज बनी, तो मजहब के ऊपर जिन्होंने रूल किया वो उनकी डायनेस्टीज थी। तो इसका मतलब या तो मजहबी किंगशिप होती वो भी करिज्मेटिक होती, और या फिर हीरो हीरोइज्म के ऊपर होती तो वो भी करिज्मेटिक होती, बहादुरी के ऊपर, तो वो स्टेट्स बनाते। ये दूसरी तरह की ट्रेडिशनल थी। तीसरी है जी लीगल पावर। लीगल पावर क्या है, जो आज जिसे हम प्रैक्टिस करते हैं या जो सेवनटीन्थ, एटीन या खास करके नाइनटीन्थ और ट्वेंटीएथ सेंचुरी के अंदर प्रमोट हुई, वो है रैशनल अथॉरिटी, अकली ताकत आप इसे कह लें। अकली ताकत का मतलब ये है कि लॉजिकली कि लॉजिकली क्या है कि भाई रिटन लॉज के तहत रूल हो रहा है, वोटिंग सिस्टम है जिसको लोग इलेक्ट कर रहे हैं, चाहे उसे हम डेमोक्रेसी कहें, चाहे उसके अंदर पार्लियामेंट्री सिस्टम है, प्रेसिडेंशियल सिस्टम है, यानी एक लीगल वे के अंदर जो है अथॉरिटी है। ऐसा नहीं है कि कोई भी आके बैठा उसने कहा भाई मैं मुल्क का बादशाह हूं और कल से मुझे फॉलो करना है, ऐसा तो हरगिज़ नहीं है। अब अगर मुल्क के बादशाह बनना है तो क्या करना होगा भाई, वोटिंग में आना होगा, वहां पर अपनी पार्टी बनानी होगी पॉलिटिकल स्ट्रक्चर के तहत, उसके बाद फिर जो है आपको अगर वोट मिलते हैं तो आप मुल्क के प्राइम मिनिस्टर बन सकते हैं। तो अब तो पूरा पैटर्न है। तो ये जो लीगल सिस्टम है ये एक थर्ड अथॉरिटी है। तो ये तीन तरह की अथॉरिटीज देखने को मिली max waber साहब को। अब जब इस बंदे ने स्टडी कर लिया तो फिर इस बंदे ने क्या किया जी, इनको देख के फिर अपना एक कॉन्सेप्ट, his own concept जो है वो इंट्रोड्यूस करवाया पावर और अथॉरिटी का, ठीक है। अब ये तो स्टडी किया, वहां से जो लर्न किया उसका एक अपना एक रूल पावर अथॉरिटी का डिराइव करवाया, जो कि एक रिच हायरार्किकल स्ट्रक्चर था, ठीक है, ये स्ट्रक्चर्स थे जो कि, और वो अथॉरिटी जो थी वो रूल्स के साथ बाउंड थी, रूल्स या रेगुलेशंस जो हैं इनके साथ बाउंड थी, और उसी को फिर उसने आगे bureaucracy का नाम दिया, या फिर उसने आगे जो है उस कॉन्सेप्ट को प्रमोट किया, bureaucracy का जो कॉन्सेप्ट था पावर और अथॉरिटी का उसको प्रमोट किया, और वो जो है हमें देखने को मिला, ठीक है। तो ये जो bureaucracy जो वर्ड है ये फ्रेंच वर्ड है, जो ब्यूरो और क्रेसी दो वर्ड से निकला। ब्यूरो का मतलब है डेस्क, ठीक है, या टेबल वगैरह, और क्रेसी का मतलब क्या है जी? क्रेसी का मतलब है गवर्नमेंट, यानी कि bureaucracy इसका मतलब क्या है? डेस्क की या टेबल की गवर्नमेंट, एक ऐसी हुकूमत जो कि जिसके पास इख्तियारात या अथॉरिटी है। यानी कि अब ये इसका मतलब सिंपल सा ये है कि आपके पास जो आपकी चेयर है, ठीक है, या आपकी कुर्सी जो है, उस कुर्सी पे आपका इख्तियार है, वो आपकी हुकूमत है। और आप अगर सातवें ग्रेड के ए सी साहब हैं तो वहां पे आपकी वो कुर्सी की हुकूमत है, डी सी साहब हैं तो वो कुर्सी आपकी हुकूमत है। और आप जो है ना अकॉर्डिंग टू जो आपको लॉज दिए हुए हैं, जो रेगुलेशंस है, उसके तहत अपनी अथॉरिटी को यूज करेंगे, अपनी पावर को यूज करेंगे, ठीक है। तो ये इसका मकसद जो है वो ये है। तो ये जो इस बंदे ने अपनी जो max waber साहब ने इंट्रोड्यूस करवाई, तो ये जो है bureaucracy हमें देखने को मिलती है। गो के ये वर्ड जो है वो फ्रेंच दो वर्ड से निकला, ब्यूरो और क्रेसी से, जिसका सिंपल मतलब क्या है? Desk government. Desk government मतलब उस कुर्सी के ऊपर सारी शहंशाही उसी की हो रही है। तो पाकिस्तान में हमें ज्यादा देखने को मिलता है कि भाई जिसके पास कुर्सी है उसी के पास ये सारे इख्तियार हैं, परमानेंट ऑफिशियल चेयर है ये, ठीक है। और जो रन कैसे हो रही है? Run by cream civil servants, कि भाई css या pms जैसे पाकिस्तान के अंदर है या इंडिया के अंदर ias है, ठीक है। तो ये इसके थ्रू जो है वो रन हो रही है, क्रीम सिविल सर्वेंट्स के थ्रू, एग्जाम्स के थ्रू प्रॉपर वे में रन हो रही है। और ये क्या है? ये bureaucracy है। ये हायरार्किकल स्ट्रक्चर्स हैं, ठीक है, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, पावर के हिसाब से और अथॉरिटी के हिसाब से। और इनकी जो डिवीजन है वो डिपार्टमेंट्स के अंदर है, यानी मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स हैं। जैसे css के अंदर हम कहते हैं जी बारह डिपार्टमेंट्स हैं फेडरल लेवल के ऊपर, इस तरह से pms के डिपार्टमेंट्स हैं, तो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स में तकसीम है। और वो उन डिपार्टमेंट्स में काम करने वाले जो ऑफिशियल्स हैं, जो क्रीम है, उन्हें हम कहते हैं जी वो bureaucracy है। ये है कॉन्सेप्ट। आगे बढ़ते हैं। अब अगर हम डेफिनेशन देखते हैं कि भाई डेफिनेशन bureaucracy की क्या है, तो इसकी हमारे पास मल्टीपल डेफिनेशंस आती हैं, जिसमें एक डेफिनेशन क्या है जी, bureaucracy is an administrative system, ये एक इंतजामी सिस्टम है, स्पेशली इन अ गवर्नमेंट, खास करके एक हुकूमत के अंदर, that divides work into specific categories, जो कि काम को तकसीम करता है मुख्तलिफ कैटेगरीज के अंदर, carried out by special departments, जिसे कि मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स में लेके जाया जाता है या वो उसको देखभाल करते हैं, ऑफ नॉन इलेक्टेड ऑफिशियल्स। और ये क्या है जी, ये नॉन इलेक्टेड ऑफिशियल्स हैं। और यही हमने लास्ट टाइम डिस्कस भी किया था कि जमहूरियत के अंदर जो इलेक्टेड ऑफिशियल्स हैं और नॉन इलेक्टेड ऑफिशियल्स जो bureaucracy है, इनमें क्या क्या फर्क है, ठीक है। तो ये ये पहली डेफिनेशन है। दूसरी डेफिनेशन क्या है, bureaucracy is a system of complex rules, ये एक पेचीदा रूल्स का या कानूनों का जो है वो एक सिस्टम है, एंड रेगुलरिटीज अप्लाइड रिजिडली, जो कि रिजिडली जो है वो सख्ती से अप्लाई किए जाते हैं। नंबर थर्ड डेफिनेशन क्या है, bureaucracy फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, सर्टेन एट्रीब्यूट्स हैं इसकी, और वो क्या है, जैसे कि डिवीजन ऑफ लेबर है, एलोकेशन ऑफ फंक्शंस है, अच्छा एलोकेशन ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी है, सुपरविजन है, फुल टाइम एम्प्लॉयमेंट है, जो जॉब है वो फुल टाइम है, यानी वही जॉब परमानेंट जॉब ही है और कोई काम नहीं है, part time. Worker career within the organization, और उसी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर उसका जो है वो कैरियर है। तो ये उसकी क्या है जी, कुछ एट्रीब्यूट्स हैं bureaucracy की, या ये पूरे का पूरा स्ट्रक्चर जो है। तो ये बेसिक हमारे पास कुछ डेफिनेशंस आती हैं bureaucracy की।
अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं जी खुसूसियात। खुसूसियात क्या हैं या कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है bureaucracy की। तो सबसे पहली क्या खूबी है bureaucracy की जी या कैरेक्टरिस्टिक्स में क्या है, प्रोफेशनलिज्म है, यानी पेशा वराना खुसूसियत। कि ये जो bureaucracy है इसका पर्पस क्या है, इसका पर्पस है कि भाई ये प्रोफेशनली जो है वो कामों को सर अंजाम दे। तो प्रोफेशनली कामों को सर अंजाम देने के लिए किसके कामों को, स्टेट के कामों को या इंस्टीट्यूट इदारे के कामों को अंजाम देने के लिए bureaucracy हायर की जाती है। तो इनकी सबसे पहली खूबी है ये प्रोफेशनल होते हैं, प्रोफेशनलिज्म है। एडमिनिस्ट्रेटिव मेथड्स होते हैं इनके पास, टेक्निक्स होती हैं इनके पास जो इन्हें सिखाई जाती हैं अल्टीमेटली, और स्पेशलाइज्ड एक्टिविटीज ऑफ गवर्नमेंट जो हैं उसको ये मैनेज करते हैं। खास किस्म की जो गवर्नमेंट की एक्टिविटीज हैं, हर एक की मुख्तलिफ एक्टिविटीज हैं, और ऑर्गेनाइज्ड है ये, प्रोफेशनलिज्म में ये है। और ट्रेनिंग एंड रिक्रूटमेंट जो है इनका एक प्रॉपर सिस्टम है सिविल सर्वेंट्स के अंदर। जैसे हम पाकिस्तान में देखते हैं तो लाहौर में जो है वो सिविल सर्विसेज अकेडमी है css वालों की, और बाकी जो pms की है उनकी प्रोविंशियल management सर्विस, वहां पर उनकी ट्रेनिंग है बाकायदा। तो उनके अंदर प्रोफेशनलिज्म जो है वो ये पैदा की जाती है, उनको टेक्निक्स बताई जाती हैं, सारी बात ट्रेनिंग का हिस्सा होती है। तो पहली खूबी ये है। दूसरी क्या है, ये एक हायरार्किकल स्ट्रक्चर है, दर्जा बंदी है, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, ranks of power and seniority यहाँ पे मौजूद है, ठीक है। जब एक बंदा जो है वो डी एम जी ग्रुप के अंदर होगा तो ए सी बनेगा, उसके बाद अब तो उसका नाम चेंज हो गया क्योंकि उसके बाद जो है एक ए एस पी साहब आते हैं, तो इसी तरह से आहिस्ता आहिस्ता ऊपर, तो इस हिसाब से पावर एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो शेयर होती है। और फॉर्मल ग्रेडिंग ऑफ ग्रुप्स है, यहाँ पे मुख्तलिफ ग्रुप्स हैं, जैसे बारह ग्रुप्स यहाँ पे हम देखते हैं। अच्छा, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर और अथॉरिटी है, और सिंगल कमांड का सिस्टम है। जैसे यहाँ पे आप देखिए इस पिक्चर के अंदर कि ये जो जनाब बैठे हैं ये जो है वो होंगे किसी सेक्रेटरी साहब किसी भी इदारे के, और ये टॉप पे बैठे हैं, और इनके अगर नीचे देखें तो यहाँ पे इनकी अथॉरिटी सबसे ज्यादा है। और इन्होंने क्या किया जी, अपनी अथॉरिटी को आहिस्ता नीचे शेयर किया अपनी पोजीशन के साथ, और यहाँ पे ये शख्स जो है ये अब जो नया रिक्रूट होके आया वो अपनी पावर को यूज करेगा, और आहिस्ता आहिस्ता जो है वो सालों के हिसाब से जो है वो स्टेप बाय स्टेप तरक्की करता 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 यहाँ पे जो है इस पोजीशन पे आके पहुंच जाएगा, ठीक है। तो ये पावर अथॉरिटी हमें यहाँ पे देखने को मिलती है। अच्छा, थर्ड पे क्या है जी, फ्रेमवर्क ऑफ law है, कानून का एक तरीक़ाकार है, यानी कि हर इदारे के अंदर एक पैटर्न है, उस पैटर्न के तहत स्पेसिफिक कानून के तहत, जैसे हमने लास्ट टाइम बात की थी सिविल सर्वेंट एक्ट जो है पाकिस्तान के अंदर, उसके तहत ये काम करते हैं, रूल्स एंड रेगुलेशंस के तहत काम होता है, हर एक काम जो है वो बाकायदा एक रूलिंग के तहत है। अच्छा, नंबर फोर पे क्या है, पॉलिटिकल न्यूट्रलिटी है, जो पाकिस्तान में हमें देखने को कम मिलती है। लास्ट टाइम भी मैंने वीडियोस में डिस्कस किया था, लेकिन जो एक्चुअल में bureaucracy है उसका पर्पस क्या है कि वो पॉलिटिकली न्यूट्रल होती है, वो जमहूरियत के अंदर या कोई भी खैर गवर्नमेंट का सिस्टम है उसके अंदर वो न्यूट्रल है, वो हुकूमत का हिस्सा तो है लेकिन वो पॉलिटिकल सिस्टम का हिस्सा नहीं है, क्योंकि जो जमहूरी निज़ाम है, ये जो गवर्नमेंट का हुकूमत का निज़ाम है, ये तो पाँच साल के लिए है, या जितना भी उसकी लिमिट होगी ये चला जाएगा, लेकिन इन्होंने जो है वो साठ साल अपनी जॉब पूरी करनी है, तो इसका मतलब ये है ये परमानेंट है, और ये जो दूसरा सिस्टम है जो जमहूरी निज़ाम है वो अलग है, तो इनको न्यूट्रल ही रहना होता है, किसी के सपोर्ट नहीं करनी होती, उनका सारे का सारा काम जो है वो कानूनी फ्रेमवर्क के तहत होता है।
परमानेंट बॉडी है, एक मुस्तकिल बॉडी है सिविल सर्वेंट की, सिविल सर्विस की। अच्छा, इक्वल अपॉर्चुनिटीज हैं, सबके लिए मौके हैं। जैसे सिविल सर्विस के एग्जाम्स होते हैं, कोई भी सिटीजन जो है वो दे सकता है। उसकी जो रिक्वायरमेंट है ग्रेजुएशन है, अगर आप ग्रेजुएशन ग्रेजुएट हैं तो अल्टीमेटली आप जो है उसको जॉब क्रैक कर, कर सकते हैं, तो आपको आगे ट्रेनिंग के बाद हायर कर दिया जाएगा। उसके बाद क्या है जी, free ऑफ पार्लियामेंट्री रिस्पॉन्सिबिलिटी है, पार्लिमानी जिम्मेदारी से आजाद है, क्योंकि पॉलिटिकल नहीं है तो अल्टीमेटली जब पॉलिटिकल नहीं है तो फिर इसलिए इनको ये परेशानी नहीं है, ये वहां से आजाद हैं। ट्रेनिंग का एक पूरे का पूरा सिस्टम है, डिपार्टमेंटल ट्रेनिंग्स हैं। अब जैसे अगर एक ए एस पी साहब है या पुलिस का जो इदारा है उसकी ट्रेनिंग अलग है, इसी तरह से जो ए सी साहब है उनका इदारा अलग है, इसी तरह से पोस्ट ऑफिस जो है उसका इदारा अलग है, फॉरेन ऑफिस जो है वो उसका इदारा अलग है। तो हर एक की डिपार्टमेंट की जो ट्रेनिंग है वो डिफरेंट है। कुछ बेसिक ट्रेनिंग एक जगह है, उसके बाद जो है वो ट्रेनिंग्स डिफरेंट है। नंबर नाइन पे है जी प्रमोशंस। बाकायदा प्रमोशंस का एक तरीकाकार है, ठीक है। पाकिस्तान में तरीकाकार ये है कि आपकी पॉलिटिकल एफिलिएशन यानी कि सियासी वाबस्तगी होनी चाहिए, तभी आपको जो है वो मिलेगा। ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, आप इससे डिसएग्री कर सकते हैं, लेकिन ये है कि प्रमोशन का तरीकाकार अल्टीमेटली आपकी एबिलिटीज के ऊपर है, आपके वर्क के ऊपर है और आपका जो टाइम जितना भी हुआ। इसके बाद आपकी फिक्स सैलरी है, रिक्रूट अच्छा जी रिटायरमेंट है, और रिटायरमेंट के बाद पेंशन है आपकी। अच्छा, इसके अलावा क्या है, कॉलोनियल ओरिएंटेड है, यानी पाकिस्तान के अंदर जो हम देखते हैं जो ये जो bureaucracy का निज़ाम है ये हमने कहाँ से लिया जी, ये ईस्ट इंडिया कंपनी जो है उसने इंट्रोड्यूस करवाया, या ब्रिटिश रूल जो उसके बाद आया तो उसने इसको इंट्रोड्यूस करवाया। तो ये हमारे पास कॉलोनियल एक सिस्टम चला आ रहा है, बादशाही निज़ाम, वैसे ही बादशाह समझते हैं ब्यूरोक्रेट्स खुद को। क्लास बायस है, तबकाती तास्सुब इनमें पाया जाता है, यानी कि एलीट क्लास का ये हिस्सा है और ये आम लोगों से दूरी रहते हैं, ये भी इनका है। पावरफुल हैं, इंतहाई ताकतवर। पाकिस्तान में लास्ट टाइम भी मैंने कहा था कि बहुत से जो है वो ये एक स्कूल ऑफ थॉट मानता है कि बहुत से ब्यूरोक्रेट्स जो हैं वो हिस्सा हैं किसका, एलीट का, और वो करप्ट सिस्टम का हिस्सा है और वो पावरफुल है और वो उसी ताकत को कभी भी जो अगर रिफॉर्म्स भी आई हैं तो उनको उन्होंने प्रॉपरली इंप्लीमेंट नहीं होने दिया। अच्छा, इसके अलावा नंबर फोर्टीन पे क्या है, स्पेसिफिक कल्चर है। bureaucracy का एक मखसूस किस्म का कल्चर है, मखसूस किस्म का एक अंदाज है काम करने का, ठीक है। और नंबर फिफ्टीन पे है स्टेटस को, पुराना निज़ाम है या स्टेटस को वही ताकत का हिस्सा, यानी एक ताकतवर दूसरा ताकतवर और अपनों का ही जो है प्रमोशन है, तो इस ये निज़ाम का हिस्सा। ये एक्चुअली में ये अब गुड भी है बैड भी है, लेकिन ये कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, अच्छी और बुरी दोनों हो सकती हैं। आगे बात करते हैं जी functions of bureaucracy की, कि bureaucracy के जो फंक्शंस हैं वो क्या हैं। तो फंक्शंस में सबसे पहला क्या है जी, रोल इन सोशलाइजेशन जो है इनका रोल जो है इनका सोशलाइजेशन के अंदर है, समाज समाजकारी के अंदर या जो मुआशरती हमारा जो एक निज़ाम है उसके अंदर इनका सोशलाइजेशन में बहुत ज़्यादा रोल है। जैसे सोशल वेलफेयर के अंदर इनका रोल है। और आज की जो मॉडर्न स्टेट्स हैं, ये मॉडर्न स्टेट्स इनको कहा जाता है वेलफेयर स्टेट्स, ये रिफाई जो है हुकूमतें हैं। तो रिफाई हुकूमतों में सबसे इंपॉर्टेंट रोल क्या है, हुकूमत का रोल है कि वो कितना ज्यादा जो पब्लिक है, ठीक है, उस पब्लिक को कितना ज्यादा फैसिलिटेट कर सकती है, ठीक है। तो ये जो bureaucracy है ये फैसिलिटेट करती है, इसका पर्पस ये है, चाहे वो हेल्थ सेक्टर के अंदर हो, अच्छा चाहे वो एजुकेशन सेक्टर के अंदर हो, यानी कोई भी सेक्टर है वहां पर ये अपना रोल प्ले करती है और पॉजिटिवली प्ले करती है सोशलाइजेशन के अंदर। खास करके आप देखिए जैसे अब हमारे यहाँ सिंध के अंदर आप देखिए पंजाब के अंदर देखिए जो रूरल एरियाज हैं, अर्बन एरियाज के अंदर भी इनका रोल बहुत पॉजिटिव है, लेकिन रूरल एरियाज के अंदर इनका बहुत ज्यादा रोल इंपॉर्टेंट हो जाता है। अच्छा, इसी तरह से हम देखते हैं जी सेकंड क्या है इनके फंक्शंस के अंदर, रिकमेंडेशन है। अच्छा, रिकमेंडिंग पॉलिसी यानी कि तजवीज़ करदा पॉलिसी है। अब जैसे हम ये कहते हैं कि भाई जो सियासी निज़ाम है उसका काम क्या है, पॉलिसीज को बनाना, लेकिन वो पॉलिसीज कैसे बनती हैं, क्योंकि जो सियासतदान है वो तो ऊपर बैठ के काम कर रहा है, bureaucracy जो है वो फील्ड के अंदर काम कर रही है, तो इसका मतलब इसको पता है कि फील्ड में क्या चीज़ हो रही है, कैसे हो रही है और किस तरह होनी चाहिए और क्या क्या रुकावटें हैं। तो ये डायरेक्ट एक किस्म का सजेशन जाती है पॉलिटिकल लीडर्स के पास इनकी तरफ से कि भाई इनको आपको इस तरह से जो है पॉलिसी मेकिंग करनी है, क्योंकि यही चीज़ आगे जो है वो वर्कफुल होगी। अच्छा, उसके बाद अगर हम फंक्शंस में देखते हैं तो फ्रेमिंग लेजिस्लेशंस हैं, कानून साजी में जो है हमें इनका किरदार दिखाई देता है। नंबर फोर पे इंप्लीमेंटिंग इंप्लीमेंटिंग जो है लेजिस्लेशन है, कानून साजी का निफाज सारे का सारा, क्योंकि अब पॉलिसी बन गई तो अब वो पॉलिसी जो है इंप्लीमेंट कैसे होगी, अल्टीमेटली इन्हीं के थ्रू होगी। रूटीन बिजनेस है, मामूल के काम है, हर एक को एक स्ट्रक्चर के तहत करना जो है वो बैठ के जो है वो उस काम के तहत, तो ये क्या है, ये रूटीन वर्क है। अच्छा, गवर्निंग स्टेट है, हुकूमत को चलाना या रियासत को रन करना जो है वो एक्चुअली में bureaucracy का सबसे इंपॉर्टेंट काम है, और bureaucracy के बगैर हम ये तसव्वुर नहीं कर सकते कि एक स्टेट जो है वो रन हो सकती है। अब अगर हम बात करते हैं जी क्रिटिसिज्म की, कि क्रिटिसिज्म क्या है bureaucracy के ऊपर, तो क्रिटिसिज्म में क्या है जी, सबसे पहली चीज है इररिस्पॉन्सिबिलिटी, गैर जिम्मेदारी है bureaucracy के ऊपर। ये खास करके क्रिटिसिज्म हम पाकिस्तान के अंदर ज्यादा देखते हैं, बहुत से थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज जो हैं वहां पे हमें ये देखने को मिलता है, जो गरीब ममालिक हैं वहां पे ये कॉन्सेप्ट ज्यादा है, क्योंकि गरीब ममालिक में जो bureaucracy है वो जो है ना वो अफसर शाही है, अफसर शाही है, और आप जो है हम कहते हैं कि अवाम के खादिम है, लेकिन एक्चुअली में खादिम नहीं है। तो इररिस्पॉन्सिबिलिटी है, लैक ऑफ पॉलिटिकल न्यूट्रलिटी है कि हमेशा जो है वो जो bureaucracy है या जो एलीट है bureaucracy की, वो किसी ना किसी सियासी जमात को जो है वो सपोर्ट कर रहे होते हैं। और इवन डिवीजन होती है कि कुछ लोग, जैसे अभी भी देखिए, कुछ लोग जैसे हम कहते हैं जी पी टी आई को सपोर्ट कर रहे हैं bureaucracy के अंदर, कुछ लोग हम कहते हैं जी पी एम एल एन को सपोर्ट कर रहे हैं, कुछ पीपल्स पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये तकसीम है bureaucracy की, और फिर ये उन्हीं के अकॉर्डिंगली उनके फेवर में काम करते हैं, जो कि नहीं होना चाहिए। अच्छा, पावर है, सीकिंग पावर सीकिंग एलिमेंट है कि हमेशा एक तो खुद वो ताकत का यूज करते हैं, मिसयूज करते हैं इंतहाई, और सारी करप्शन और दो नंबरी जो है वहीं से होती है। अच्छा, सेंट्रलाइजेशन है, मरकजियत है इसके अंदर, ठीक है। और मरकजियत का मतलब ये है कि सारी पावर जो है वो एक सुप्रीम अथॉरिटी के पास है अल्टीमेटली, और फिर वहां से है, और पूरा अपने ही एक सेंट्रलाइजेशन bureaucracy के गिर्द घूमती है, और ये पावर अपनी देना नहीं चाहते। रेड टेपिज्म का एक हमें देख, देखने को मिलता है, लास्ट टाइम भी बात की थी कि रेड टेपिज्म ये फाइलों को लटका देना, उनको जो है वो लंबा करना करप्शन के लिए, दो नंबर चीजों के लिए, तो ये हमें bureaucracy का एक देखने को मिलता है पूरी दुनिया के अंदर। नेपोटिज्म है, अकरबा परवरी है, अपने ही लोगों को प्रमोट करना, अपने दोस्तों यारों को प्रमोट करके, ठीक है, तो उसको जो है ना वो आप रिश्तेदारों को हायर करते जाएं, उनको प्रमोट करते जाएं बड़े शहरों के अंदर, तो ये हमें बहुत कॉमन देखने को मिलता है पाकिस्तान के अंदर भी। करप्शन है और ब्राइबरी है, बदउनवानी और रिश्वत हमें देखने को मिलती है, बहुत ज्यादा पाकिस्तान के अंदर देखने को मिलती है, इसीलिए bureaucracy जो है उसका रोल हम देखते हैं।
अच्छा, अब्यूज ऑफ पावर है, ताकत का गलत इस्तेमाल हमें बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है पाकिस्तान के अंदर भी और थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज के अंदर भी। अच्छा, इनएफिशिएंसी है, नाअहली उनके अंदर मौजूद है, यानी कि अब नाअहली का कॉन्सेप्ट यहाँ पे यूं आप देखिए कि एक ब्यूरोक्रेट जो है उसने अगर एक सिंपल बी ए किया हुआ है और वो उसको अगर हेल्थ डिपार्टमेंट के अंदर लगा देते हैं, अब उसका हेल्थ डिपार्टमेंट से क्या काम है, ऐसा ही है। या अगर उसको कॉमर्स के अंदर लगा देते हैं तो उसका क्या काम है। इसी तरह एक बंदा एम बी ए करके आ रहा है तो उस एम बी ए वाले बंदे को आप ए सी लगा दे तो उसका क्या काम है, उसका तो बिजनेस management का काम है। वो कब ये रिफॉर्म्स की कोशिश भी की जा रही है तीन चार साल से पाकिस्तान के अंदर भी कि भाई जो जिस चीज में स्पेशलाइज्ड है उसी फील्ड के अंदर से भेजें जो बारह डिपार्टमेंट्स हैं। तो इसका मतलब यह है कि ये भी एक थोड़ी सी हमें चीज देखने को मिलती है। अदरवाइज ये जो क्रिटिसिज्म bureaucracy के ऊपर ये पूरी दुनिया के अंदर है, कहीं पे ज्यादा है जैसे पाकिस्तान में ये बहुत ज्यादा है, और कहीं पे कम है जैसे अमेरिका जैसे मुल्क हैं वहां पे भी है लेकिन वहां पे कम है। नेक्स्ट बात करते हैं जी वेबर्स theory of bureaucracy की, और ये मैं लास्ट टाइम जो मैंने लेक्चर्स अपलोड किए हैं उनके अंदर भी जो है वो ऑलरेडी डिस्कस हो चुकी है, इसलिए यहाँ पे डिटेल से डिस्कस नहीं करूंगा, ठीक है। तो जो max waber की theory of bureaucracy है उसमें क्या है जी, वो कहते हैं जी bureaucracy क्या है जी, ये ऑफिशियल है, ठीक है। सबसे पहली बात यह है ये free है और appointed on basis of contract है, ये max waber साहब की है, ठीक है, कि भाई एक तो ये आज़ाद हैं, ये ऑफिशियल्स हैं, ये हर एक काम के ऑफिशियल्स हैं, free हैं और अपॉइंट होते हैं किस बेस के ऊपर जी, कॉन्ट्रैक्ट बेस के ऊपर होते हैं, और ये अपॉइंट होते हैं not elected, कि ये जो bureaucracy है ये अपॉइंट होती है, इलेक्ट नहीं होती। जैसे कि जमहूरियत के अंदर हम ये कहते हैं कि भाई एक निज़ाम है इलेक्शन का, तो वो यहाँ पे नहीं है। और अपॉइंटेड है जी, किस बात के ऊपर अपॉइंट होते हैं जी, प्रोफेशनल क्वालिफिकेशंस के ऊपर, कि ये अपॉइंट होते हैं जो इनके पास प्रोफेशनल क्वालिफिकेशंस हैं उन क्वालिफिकेशंस के ऊपर जो है वो अपॉइंट होते हैं। अब यहाँ पे अगर क्रिटिसिज्म भी एक आता है इनकी थ्योरी के ऊपर कि अगर ये प्रोफेशनल क्वालिफिकेशंस के ऊपर होते हैं तो जैसे पाकिस्तान के अंदर एक सिस्टम है, या जैसे हम देखते हैं बहुत से ममालिक के अंदर एक जो ग्रेजुएशन का एक स्टैंडर्ड रखा हुआ है, तो वहां पर फिर वो कोई भी डिग्री हो सकती है, तो वहां पर प्रोफेशनलिज्म को कम देखा जाता है। तो इसलिए इसका मतलब यहाँ पे ये हो सकता है कि भाई इनके ऊपर जो है वो यहाँ पे तनकीद हो सकती है, या पाकिस्तान की जो bureaucracy है उसके ऊपर तनकीद हो सकती है कि उसमें रिफॉर्म्स की जरूरत है कि भाई उनको प्रोफेशनल क्वालिफिकेशंस के ऊपर जो है एक्चुअली में किया जाना चाहिए। जैसे एक डॉक्टर है तो उसको वो अगर उसने एम बी बी एस किया हुआ तब भी उसको यहाँ पे जो है ना वो किया जा रहा है। तो इसी तरह से फिक्स्ड मनी है, इनकी सैलरी है और पेंशन का निज़ाम है इनका, या इनका हक है इस चीज़ का, ये max waber साहब मानते हैं। ऑफिशियल पोस्ट है, और ये जो ऑफिशियल पोस्ट है यही इनकी सोल ऑक्यूपेशन है, यानी कि जिस काम के लिए हायर किए गए हैं यही इनका परमानेंट काम है और इसी को ये परमानेंटली देखेंगे। और अगर हम मजीद देखते हैं जी तो प्रमोशन जो है वो बेस करेगी मेरिट के ऊपर, ठीक है। इनकी जो प्रमोशन होगी bureaucracy की, वो bureaucracy की सारी किसके ऊपर होगी, मेरिट बेस होगी, ना कि पॉलिटिकल एफिलिएशंस के साथ होगी। कंट्रोल है इनका डिसिप्लिनरी सिस्टम के तहत, यानी कि इनकी जो अकाउंटेबिलिटी है वो डिसिप्लिनरी सिस्टम के तहत है, या इंटरनल अकाउंटेबिलिटी का bureaucracy के अंदर एक निजाम मौजूद है। और ये जो कंट्रोल होती है वो कैसे होती है, टॉप टू बॉटम होती है और मोनोक्रेटिक हायरार्की होती है, यानी कि एक शख्स जो है या एक अफसर साहब, सेक्रेटरी साहब या कोई भी कमिश्नर है वो टॉप पे बैठे हुए हैं जो, तो वो उन्हीं के नीचे जो है वो चल रही है। और बहुत से जो नीचे ऑफिसर्स हैं वो सारे के सारे इस टॉप मोनोक्रेटिक हायरार्की जो है इसी को फॉलो कर रहे हैं। बाकी ऑफिसर्स जो हैं वो रिपोर्ट करते हैं अपने से ऊपर जो उनका सुपरवाइजर है या सुपीरियर है उसको जो है वो रिपोर्ट कर रहे हैं हायरार्किकल सिस्टम के अंदर। और यहाँ पे जो है वो हर कोई अकाउंटेबल है, ठीक है, और वो अकाउंटेबल ठहराते हैं इसको कि जो भी जो इसका रिस्पॉन्सिबल है ऊपर वाला नीचे वाले को, नीचे वाला नीचे वाले को। इसी तरह से पब्लिक लॉज जो हैं उसके तहत ये काम करते हैं, यानी कि जो bureaucracy है ये पब्लिक लॉ के तहत काम करती है। और इसमें उन्होंने ये कहा था कि भाई ये जो है ये क्लासिकल public Administration की एक टाइप है जिसमें हमने ट्रेडिशनल में हमने इसको डिस्कस किया है ट्रेडिशनल के अंदर। मज़ीद अगर हम समझने की कोशिश करें कि max waber साहब की जो थ्योरी है इसकी क्या क्वालिटीज़ हैं, तो सबसे पहले ये क्या कहते हैं जी, हायरार्की एंड अथॉरिटी। कि ये हायरार्की अथॉरिटी का मतलब ये है कि ये कहना चाह रहे हैं कि भाई एक ऑफिसर यहाँ पे है, फिर दूसरा इसके ऊपर है, फिर तीसरा इसके ऊपर है, फिर चौथा इसके ऊपर है, तो ये स्टेप बाय स्टेप इसी तरह से सिलसिला चलता जाएगा। और ये जो है जैसे let suppose ये ए सी साहब हैं, ये डी सी हैं, ये कमिश्नर है, ठीक है जी, और ये जो है ये होम सेक्रेटरी हैं। तो इसका मतलब ये है कि ये जो ए सी साहब हैं ये जवाब दे हैं डी सी को, और डी सी साहब जवाब दे हैं कमिश्नर को, कमिश्नर कमिश्नर होम सेक्रेटरी को, फिर ऊपर वो सेक्रेटरी को। तो इसका मतलब ये है कि हर नीचे वाला जो ऑफिसर है ये ऊपर वाले को रिस्पॉन्सिबल है और जवाबदेह है, और ऊपर वाले की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो नीचे वाले से काम ले और उससे पूछे, क्योंकि ऊपर वाले के पास अथॉरिटी जो है वो ज्यादा है, तो ऊपर वाला अथॉरिटी को यूज करेगा और नीचे वाला उसी के मुताबिक फिर जो है वो काम करेगा और उसको फिर आगे से जवाबदेह होना पड़ेगा। तो ये इनकी सबसे पहली क्वालिटी है जो कि हमें bureaucracy के अंदर दिखाई देती है, जैसे पाकिस्तान में मॉडल यही फॉलो हो रहा है। दूसरा है जी डिवीजन ऑफ लेबर है। नेक्स्ट है जी डिवीजन ऑफ लेबर। तो डिवीजन ऑफ लेबर का मतलब ये है कि मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स हैं, मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स के अंदर तकसीम है लेबर की, यानी कि मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स के अंदर bureaucracy काम कर रही है, कोई एक डिपार्टमेंट के अंदर, कोई दूसरे के अंदर, कोई तीसरे के अंदर, तो मुख्तलिफ तरह से हर एक की जॉब जो है वो मुख्तलिफ है और वो तब तक ही वहीं पर बैठा हुआ है जब तक वो जॉब उसको डेजिग्नेट हुई भी है। जब वो चेंज हो जाएगी तो अल्टीमेटली वो भी चेंज हो जाएगा वहां से।
थर्ड क्या है जी, नो ऑनरशिप ऑफ पोजीशन, कि कोई ये नहीं कह सकता अब जैसे ए सी साहब को बना दिया तो अब ए सी साहब कहें बस मैं ए सी बन गया और अब मैंने यहीं पे रिटायर होना है, ये मेरी पोजीशन है, मैं इसका सारा जो है रिस्पॉन्सिबल हूँ, ऐसा नहीं है। बल्कि जैसे तीन साल की आप देखें यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर मॉडल है कि भाई तीन साल के बाद जो है ना आपने दूसरी जगह जाना है, फिर दूसरी जगह, तो इसका मतलब ऑनरशिप नहीं है पोजीशन की, कि वो पोजीशन आपने वहां पर सिर्फ आके काम करना है और उस काम तक आपकी जितनी ड्यूरेशन है उस तक आप रिस्पॉन्सिबल है, उसके बाद आप नहीं है। नंबर फोर पे कोड ऑफ कंडक्ट है, जिसे हम रूल्स एंड रेगुलेशंस कह चुके हैं, उसके तहत काम करते हैं। नंबर फाइव रैशनैलिटी है, रैशनल बीइंग है, यानी अकली तौर पे जो काम होता है तरीक़ेकार के तहत, पैटर्न के तहत होता है, ठीक है। और इसका मतलब ये भी है कि भाई वो जितना भी काम करते हैं वो अपनी अकल को या अपनी स्किल्स को जो है वो अप्लाई करके काम करते हैं, ठीक है। अपनी स्किल्स को चाहे अपने जूनियर से काम ले रहे हैं, अपने सीनियर से ले रहे हैं, तो इस तरह से रैशनली जो है वो काम कर रहे हैं या अपने टारगेट्स जो है उनको अचीव कर रहे हैं। अच्छा, डिसिप्लिन मौजूद है नंबर सिक्स के ऊपर, ठीक है जी, पूरे का पूरा एक मॉडल है डिसिप्लिन का। अल्टीमेटली उसी डिसिप्लिन के मॉडल के ऊपर जो है, जैसे अब डिसिप्लिन में सबसे पहले क्या है जी, नाइन टू फाइव जॉब है, ठीक है। इसके अलावा हर जॉब का एक डिसिप्लिन है तो वो अपने हिसाब से है। रिकॉर्ड कीपिंग है नंबर सेवन पे, ठीक है जी, वो पूरे का पूरा उस bureaucracy का जो पर्पस है वो क्या है, वो रिकॉर्ड कीपिंग सबसे इंपॉर्टेंट पर्पस है कि उन्होंने रिकॉर्ड कीपिंग करनी है गवर्नमेंट के लिए। और सिलेक्शन ऑन मेरिट बेसिस है, जैसे यहाँ पे css या pms के एग्जाम्स के थ्रू सिलेक्शन है, तो इसी तरह से उनकी सिलेक्शन मेरिट बेसिस है, ना कि किसी के कहने के ऊपर है। तो ये कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। अगर आप इसकी क्रिटिसिज्म की बात करें तो जैसे डिवीजन ऑफ लेबर के ऊपर जो है क्रिटिसाइज किया जाता है, और ये इसलिए है कि भाई ये कहा जाता है कि अगर देखिए आपने अगर हर एक के लिए जो है वो काम तय कर दिया कि भाई डिवीजन ऑफ लेबर का मतलब ये है कि ये इसकी जॉब, ये इसकी जॉब, ये इसकी जॉब, एक ही इदारा है और उस इदारे के अंदर जो है अगर पंद्रह डिपार्टमेंट्स हैं तो हर डिपार्टमेंट के अंदर आपने फिक्स कर दिया हर शख्स को ये तुम्हारी जॉब, ये तुम्हारी जॉब, तो इससे क्या होगा कि इससे एक मैकेनिकल इन्वायरमेंट जो है वो डेवलप होगा। तो मैकेनिकल इन्वायरमेंट, जैसे अब आजकल I T या कंप्यूटर का जमाना है तो आज तो खैर इतना प्रॉब्लम नहीं है ये चीज़ें मैनेज करना, इसी तरह से मैनेज हो रही हैं, या खास करके जो प्राइवेट जो कंपनीज हैं वो इसे मैनेज करती हैं, लेकिन bureaucracy के अंदर उस टाइम पे शायद ये तसव्वुर नहीं था, तो इसीलिए इसको जो है क्रिटिसाइज किया गया कि भाई आप इतना ज्यादा मैकेनिकल कैसे कर सकते हैं लोगों को डिवीजन ऑफ लेबर के ऊपर। टू क्या है जी, स्ट्रिक्ट एडहेरेंस टू रूल्स। और ये आपको आज के टाइम पे ज्यादा अच्छा समझ आएगा। जैसे देखिए हमने देखा लास्ट टाइम जो है वो एहतिसाब की बहुत ज्यादा बात की गई, और फिर कुछ लोगों के ऊपर जैसे अहद चीमा या बाकी बहुत से ब्यूरोक्रेट्स हैं उनके ऊपर जो है वो ये कहा गया कि उन्होंने अपनी जो पावर्स हैं उन पावर्स को मिसयूज किया। तो फिर उससे ये कॉन्सेप्ट हुआ कि भाई क्योंकि अब जो एहतिसाब है या खास करके जो नैब का इदारा है, पाकिस्तान की मैं बात कर रहा हूं, तो ये नैब के इदारे से हमें ये इख्तियार लेना चाहिए कि वो ब्यूरोक्रेट्स को इन्वेस्टिगेट कर सके, क्योंकि जैसे उससे होता यह है कि फिर वो जो उन्होंने डिसीजंस लेने होते हैं वो जब स्ट्रिक्ट रूल के साथ बाउंड हो जाएंगे तो उससे क्या होगा कि उससे डिले पैदा होगा, उससे प्रॉब्लम पैदा होगा, उससे जो वर्क की एफिशिएंसी है वो मुतासिर होगी, स्पीड जो है वो मुतासिर होगी, क्योंकि वो इस में डर में रहेंगे कि यार अगर हमने डिसीजन ले लिया तो शायद हमारे ऊपर कोई इंक्वायरी बैठ जाए। तो इसी तरह इसका मतलब यह है कि इसको क्रिटिसाइज किया गया कि भाई इतना ज्यादा अगर हम स्ट्रिक्ट रहेंगे रूल्स के साथ तो हमारे लिए काम करना मैनेज होगा, क्योंकि जब हम फील्ड्स में हैं तो बहुत से काम हमें रूल से हट के करने पड़ते हैं। ऐसे ही जैसे इसकी एग्जांपल आप लें, अगर एक बंदा सिंध के अंदर या पंजाब के अंदर अपॉइंट हुआ हुआ है तो अल्टीमेटली वहां पे वडेरा या चौधरी कल्चर है, तो वहां पे काम करवाने का एक अपना स्टाइल है। वहां पे आप रूल्स को नहीं देखेंगे, आप देखेंगे आपसे काम कैसे करवा सकते हैं। तो हर जगह पे हर डिपार्टमेंट के अंदर आपको ऐसी चीजें देखने को मिलेंगी जहां पे काम के मुख्तलिफ अंदाज हैं, लेकिन उनको रूल्स एंड रेगुलेशंस में कुछ और तरह से लिखा हुआ है। तो ये क्रिटिसिज्म है। थर्ड पे है जी लैक ऑफ ह्यूमन टच, क्योंकि अब जैसे मैंने कहा ये मैकेनिकल है तो अल्टीमेटली यहाँ पे अकाउंटेबिलिटी का कॉन्सेप्ट भी ज्यादा, काम का कॉन्सेप्ट भी ज्यादा, तो फिर ये भाई कि इसमें तो जो है वो बस काम ही है, इस तरह से इसके ऊपर ये भी किया जाता है कि भाई बहुत ज्यादा जो है प्रोफेशनलिज्म भी अच्छा नहीं होता जिसे कहा जाता है। नंबर फोर पे है स्ट्रिक्ट हायरार्किकल सेटअप है, बहुत ज्यादा जो है ये हायरार्किकल सेटअप, एक से ऊपर दूसरा, दूसरे से ऊपर दूसरा, अथॉरिटी भी इतनी ज्यादा, तो इससे भी जो है वो जूनियर्स के लिए काम करना एक मुश्किल एनवायरमेंट है, ठीक है, रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ जाती है, तो ये एक प्रॉब्लम है। और रिक्रूटमेंट जो है उसके ऊपर भी क्रिटिसिज्म हुआ। तो ये जो max waber साहब की थ्योरी है जिसको बहुत ज्यादा जो है वो bureaucracy के अंदर स्टडी किया जाता है और ये इसका क्रिटिसिज्म है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं और लास्ट में बात करते हैं जी bureaucracy with reference to Pakistan के पाकिस्तान के रेफरेंस के साथ अगर हम बात करें bureaucracy के क्या हालात चल रहे हैं, तो हम देखते हैं सबसे पहली बात क्या है जी यहाँ की bureaucracy की कैरेक्टरिस्टिक्स में कॉलोनियल हेरिटेज है कि ये नो आबादियाती एक विरसा हमें मिला, जैसे मैं कह चुका हूं कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने हमें दिया, उसके बाद जो ब्रिटिश रूल आया, ब्रिटिश रूल ने इसको जो है वो आगे प्रमोट किया, पूरा एग्जाम्स का सिस्टम जो है वो ias के थ्रू या आई सी एस के थ्रू इंट्रोड्यूस करवाया गया और उसी को जो है हमने पाकिस्तान ने, इंडिया ने या बांग्लादेश ने उसको अडॉप्ट किया और एज it is ये चला आ रहा है। जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है जी कि उनका इख्तियार बहुत ज्यादा है, पावर जो है वो अनलिमिटेड है bureaucracy के पास। ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है क्योंकि उस टाइम पे तो ये सूट करता था कि भाई एक साइड पे जो है वो यू के से ऑपरेट हो रहा है सिस्टम, ठीक है, यहां पे जो है वो गवर्नर साहब मौजूद हैं और उसके नीचे गवर्नर के नीचे bureaucracy के पास बहुत ज्यादा इख्तियारात हैं और वो उन इख्तियारात को इस्तेमाल करके तो कंट्रोल कर रही है चीजों को। लेकिन अब यहां पे डायरेक्टली हमारा अपना मुल्क है, इसलिए अब अगर इतनी ज्यादा पावर है तो फिर अल्टीमेटली बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स पैदा होते हैं। जैसे अब लोकल गवर्नमेंट, अगर हम ये कहते हैं लोकल गवर्नमेंट का सिस्टम नहीं आ सका तो शायद उसकी कहीं ना कहीं रिस्पॉन्सिबल bureaucracy है जो कभी नहीं चाहती कि उनके हाथ से इख्तियारात चले जाएं और वो जाके जो है वो लोकल गवर्नमेंट के पास जाएं। ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है उस पावर का, ये कॉलोनियल मेंटेलिटी की वजह से। सेकंड है एक्सपर्ट्स हैं, माहिरीन है, यानी कि जो उनका पैटर्न है हायर करने का, माहिरीन है पाकिस्तान के अंदर, यानी इनको जो हायर किया जाता है या जिस पोजीशन के ऊपर किया जाता है तो उनको ट्रेन करके आगे भेजा जाता है। थर्ड पे क्या है जी, वीकनेसेस ऑफ अदर इंस्टीट्यूशंस है, दीगर इदारों की कमजोरी जो है ये एक इशू है और इस वजह से भी जो है दीगर इदारों की कमजोरी है तो bureaucracy स्ट्रांग है, लेकिन ब्यूरोक्रेटिक इदारों की भी अपनी कमजोरी मौजूद है। और इनएफेक्टिव गवर्नमेंट्स यहाँ पे मौजूद हैं। पाकिस्तान के अगर रेफरेंस की बात करें तो हुकूमती निज़ाम वो नहीं है जिस वजह से यहाँ पे जो bureaucracy है उसको ज्यादा पावर मिलती है अपने आप को स्ट्रांग करने की, और वो इसी वजह से बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो गई क्योंकि हमारे यहाँ गवर्नमेंट की इनएफिशिएंसी है और वीक पार्लियामेंट्री सिस्टम है। तो पार्लियामेंट्री सिस्टम के वीक होने की वजह से कभी वो तीन साल बाद चला जाता है, कभी चार साल बाद चला जाता है, पांच साल तो मुश्किल से कंप्लीट होते हैं। तो अल्टीमेटली इनकी तो परमानेंट जॉब है, तो ये उतना ही खुद को स्ट्रांग कर रहे होते हैं और ये लॉबिंग भी कर रहे होते हैं। अच्छा, मिलिट्री गवर्नमेंट्स यहाँ पे रही हैं पाकिस्तान के अंदर, तो उसका भी मिलिट्री के ऊपर और bureaucracy के ऊपर हमें असर देखने को मिलता है। लैक ऑफ अकाउंटेबिलिटी बहुत बड़ा प्रॉब्लम है पाकिस्तान की bureaucracy के अंदर, ठीक है।
सेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर यहाँ पे मौजूद है, ठीक है। सारी की सारी जो ताकत है वो ताकत किसके पास है? जो हायर रैंक्स के ऊपर जो मोनोक्रेटिक अथॉरिटी बैठी है उस अथॉरिटी के पास मौजूद है। और यही कहा जाता है जी ऊपर से ऑर्डर्स हैं, ऊपर से ऑर्डर्स हैं, यानी आप नीचे कुछ भी नहीं कर सकते क्योंकि यही है कि ऊपर से ऑर्डर्स हैं, चाहे वो बहाना है या चाहे वो ओरिजिनल में है। Lack of morality and professional honesty का बहुत बड़ा फुकदान है पाकिस्तान की bureaucracy के अंदर। मोरालिटी का बहुत बड़ा इशू है। मोरालिटी का मतलब क्या है जी कि जो मॉरल वैल्यूज हैं, जैसे अब करप्शन को बहुत आम समझा जाता है bureaucracy के अंदर, अब ये मॉरल वैल्यूज के खिलाफ है, ठीक है। आप अगर काम नहीं करने देते अपने जूनियर्स को तो ये मॉरल वैल्यूज के खिलाफ है। इसी तरह से आप पॉलिटिशियंस को, पॉलिटिकल स्ट्रक्चर को काम नहीं करने देते तो हर जगह पे हमें देखने को मिलेगा प्रॉब्लम। प्रोफेशनल हॉनेस्टी की बहुत ज्यादा कमी है, ठीक है, और ये भी हमारा बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। कोई भी प्रोफेशनली काम करना ही नहीं चाहता, क्योंकि अगर प्रोफेशनली काम करें तो अल्टीमेटली ये हालात ना बने। तो एट the end हम ये कह सकते हैं कि भाई ये bureaucracy जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें कोई शक नहीं कि bureaucracy के बिना जो है वो एक स्टेट का जो सिस्टम है वो रन होना पॉसिबल नहीं है। लेकिन जहां पे ये बहुत ज्यादा अहम है कि इसके बिना आज हम मॉडर्न स्टेट में तसव्वुर नहीं कर सकते कि भाई हम जो है वो स्टेट के अफेयर्स को मैनेज कर सकें, लेकिन वहीं पे प्रॉब्लम ये है कि इसके अंदर बहुत से इश्यूज पैदा हो चुके हैं वक्त के साथ साथ। तो इसलिए अब अगर हम वन पॉइंट एजेंडा की बात करें तो हमें रिफॉर्म्स चाहिए, हमें रिफॉर्म्स चाहिए, खास करके पाकिस्तान के अंदर शदीद किस्म की रिफॉर्म्स की जरूरत है कि जैसे तनकीद की जाती है कि भाई देखिए पाकिस्तान के अपने हालात क्या हैं और bureaucracy की अयाशियां देखिए, ऑफिसर्स की अयाशियां देखिए, उनको क्या क्या free मिला हुआ है, कैसे कैसे, और एक गरीब शख्स जो है वो कैसे है। तो ये बहुत से प्रॉब्लम्स हैं और खास करके ये जो कॉलोनियल हेरिटेज है इसको जो है वो खत्म करने की जरूरत है और एक नई रिफॉर्म के तहत इन्हें हकीकत में जो है वो नौकरशाही बनने की जो है वो ट्रेनिंग दी जाए ताकि जो, जो है वो सर्विस दे सकें, आवाम के खादिम बन सकें और खादिम बन के जो है वो सर्विस दे सके। तो इसको यहाँ पे कंक्लूड करते हैं bureaucracy को, और thanks for watching. और आपके फीडबैक के लिए जो है वो कमेंट सेक्शन मौजूद है, पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों के लिए।